जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Mission University पर। आज का जो टॉपिक है, हमने इंग्लिश का सिलेबस आपका डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। इंग्लिश का सिलेबस पूरा मैंने आपको बता दिया है एक डिटेल वीडियो में, उसको आप देख सकते हैं। और आज हम बात करने वाले हैं वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन के बारे में। जो वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है, इसे दो क्वेश्चन आपके एग्जाम में मिलेगा और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप दो क्वेश्चन कर ले जाते हैं तो आप समझ सकते हैं कि हाँ, सौ क्वेश्चन में से दो क्वेश्चन आपने एकदम सही किया। तो आपको जो पीडीएफ प्रोवाइड करा दी जाएगी Telegram channel और WhatsApp group पर, उसको ज्वाइन कर लें। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, ठीक है। और आप वीडियो को ओपन कर चुके हैं तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दें, ठीक है। आइए चलते हैं अपने टॉपिक की ओर। तो इसमें जो इम्पोर्टेंट है मैं वो आपको बताऊंगा, बाकी आपको पूरी पीडीएफ पढ़ना है, ठीक है। देखो मैं आपको इसमें पढ़ा सकता हूँ, लेकिन याद, याद आपको खुद करना पड़ेगा। आप इसको एक बार हमसे पढ़ लीजिएगा और एक दो बार खुद से रिवीजन कर लीजिएगा, आपको याद हो जाएंगे। मैं आपको इतने सब वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन करा दूंगा कि उससे बाहर नहीं जाएंगे, ठीक है। तो आपको टेंशन नहीं लेना है, Mission University के साथ जुड़े रहना है और आपको एकदम बेहतरीन तरीके से सभी entrance exam की तैयारी करा दी जाएगी, आपको टेंशन नहीं लेना है। आइए चलते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। लिखा है to give a throne, to give a throne इसको बोलते हैं एब्डिकेट, ठीक है। अब इसे जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट है मैं वही आपको बता रहा हूँ, ठीक है। बाकी आपको खुद से पढ़ लेना है, ठीक है। अब एब्डिकेट जैसे उसके बाद है the power of doing something, तो एबिलिटी हो जाएगी, ठीक है। Power of doing something ability हो जाएगी, ठीक है। टू बी और हैव इन प्लेंटी अबाउंड हो जाएगा, ठीक है। और इम्पोर्टेंट मैं आपको बता रहा हूँ, इम्पोर्टेंट जो हैं, आ, जो ज़्यादा पूछे जाते हैं एग्जाम में, मैं वो आपको बता रहा हूँ। और जैसे है कि हाँ, happening yearly which happens once year, जो एक साल में घटित होता है उसको एनुअल बोलते हैं, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा जा चुका है। और the medicine which counteract poison, antidote बोलते हैं, मतलब जो काउंट्रैक्ट का मतलब जो किसी को, जिसको कहते हैं, जिससे कोई मेडिसिन होती है जो पॉइजन को मतलब नष्ट कर देती है, उसको क्या बोलते हैं, एंटीडोट बोलते हैं, ठीक है। A travel in space astronaut बोलते हैं। A person who does not believe in God atheist बोलते हैं, ठीक है। Assembly in listener is called to audience बोलते हैं, ठीक है, इसको ऑडियंस बोलते हैं। आपको अच्छे से इसको पढ़ना है, हम तो आपको पढ़ाएंगे ही, लेकिन आपको भी खुद से अच्छे तरीके से आपको पढ़ना है, ठीक है। मैं आपको इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट बता दे रहा हूँ, ठीक है। हाँ, ये कि इम्पोर्टेंट है। सिमेट्री जो होता है the place of burial other than churchyard, इसको सिमेट्री बोलते हैं, ठीक है। जो चर्च में बगल में बना होता है जिसमें दफना किया दफनाया जाता है जो शव होते हैं उसको सिमेट्री बोलते हैं, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे चलते हैं।
हाँ, स्पीक जो होती है ये लिखा है कि spoke are done without previous preparation, जो स्पीक बिना किसी तैयारी के बोली जाती है उसको एग्जाम्पोर बोलते हैं, ठीक है। आप लोग अगर अच्छे से पढ़ लेंगे तो आप कोई भी कंपटीशन की तैयारी करेंगे तो उसमें भी आपको ये बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। उस हिसाब से मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करते रहें। और यहाँ पर है, ठीक है, one who believe in fate, ठीक है, इसको फैटलिस्ट बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? फैटलिस्ट बोलते हैं, फैटलिस्ट बोलते हैं। देखो मैं भी लाइव क्लास जब आपकी लूँगा तो आपको मैं और बता दूंगा, ठीक है। मैं पीडीएफ पर उतना अच्छा नहीं पढ़ा पाता हूँ जितना कि मैं लाइव क्लास में आपको बताऊंगा, ठीक है। मैं खुद ये बात बता रहा हूँ आपको, लेकिन आपको पढ़ना है, पीडीएफ आपको प्रोवाइड करा दी जाएगी, आपको खुद से भी एक बार इसको पढ़ लेना है। आगे चलते हैं। हाँ, ये क्वेश्चन आज का है, animal which live in herb, ठीक है, हर्बीवोरस, ठीक है। और लिखा है killing of human being specially of another, homicide इसको बोलते हैं, ठीक है। जब आपका टेस्ट लिया जाएगा उसमें मैं आपको भी और ज़्यादा याद करा दूंगा, आपको ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है। आगे चलते हैं, ठीक है। जो इम्पोर्टेंट इंपॉर्टेंट मैं आपको वो बता रहा हूँ, ठीक है। हाँ, एक जो होता है इनकरेजिबल, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आते आता है, जान लीजिए। लिखा है which can not be correct reform prove, जो किसी को मतलब सुधारा जा सके वो इनकरेजिबल होता है, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, incorrigible, which can not be corrected is called to incorrigible. उसके बाद आ जाइए, हाँ आपको मैं अच्छे अच्छे करा दे रहा हूँ जो ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं, बाकी आपको खुद से पूरा पढ़ लेना, ठीक है। आपको पीडीएफ प्रोवाइड करा दी जाएगी, आपको उसमें चिंता नहीं करना है, ठीक है। आइए इधर देख लेते हैं, इसको बोलते हैं living on flesh other animal, मतलब लिखा है living on flesh other animal, इसको कार्निवोरस बोलते हैं, ठीक है, कार्निवोरस बोलते हैं। इंग्लिश में ही याद करना, हिंदी के चक्कर में नहीं पढ़ना है, ठीक है। मैं आपको पहले बता रहा हूँ, आपको सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश में ही याद करना है। उसके बाद हाँ लिखा है government by ruler who has unlimited power, मतलब जिसका अनलिमिटेड पावर होती है उसको क्या बोलते हैं, ऑटोक्रेसी बोलते हैं। मैं आपको अलग से पढ़ा दूंगा, जो सारी गवर्नमेंट होती हैं उसको एक, एक में ही पढ़ा दूंगा, उसके लिए आप टेंशन ना लें, ठीक है। अब लिखा है a person who does not believe in God, देखो ये पूछे जाता है, कुछ क्वेश्चन होते हैं जो पूछे ही जाते हैं किसी भी एग्जाम में। लिखा one a person who does not believe in God is called to atheist बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं, अथीस्ट बोलते हैं। आगे चलते हैं, और a person residing in a country which is not in citizen, मतलब जो मूल निवासी नहीं होता उसको क्या बोलते हैं, एलियन बोलते हैं, ठीक है। ये भी इम्पोर्टेंट है।
लिखा piece of land surrounding by water, ठीक है, आप देख लीजिएगा इसको, the piece of land surrounding water is called to island बोलते हैं, ठीक है। तो मैंने आपको जो इम्पोर्टेंट है इस पीडीएफ से मैंने आपको बता दिया है, ठीक है, और मैं आपको आगे भी बताऊंगा। अभी थोड़ा मैं जब लाइव क्लास आपकी लूँगा English की तो मैं आपको और अच्छे से एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक है। तो आप लोग ये पीडीएफ आपको Telegram channel और WhatsApp group पर अभी प्रोवाइड करा दी जाएगी, आप उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है और उसको ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी। इस पीडीएफ को आपको भी, भी पढ़ लेना है एक बार, ठीक है। तो फिर ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं करते हैं, और वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इसी टॉपिक पर बात करेंगे आगे भी। कम से कम आपको हज़ार डेढ़ हज़ार तक क्वेश्चन जरूर इसमें हम कराएंगे। तो नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलते हैं। धन्यवाद दोस्तों।